इनेक्टमेंट ऑफ द constitution की, ठीक है। constitution जो इनेक्टमेंट क्या होता है, लागू करना, ओके। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने फाइनल ड्राफ्ट बनाया और उसको असेंबली में इंट्रोड्यूस किया 4 नवंबर 1948 में फर्स्ट रीडिंग के लिए, और इस पे जनरल डिस्कशन चली, ठीक है। ये डिस्कशन जो 5 दिन कंटिन्यू चलती है और 9 नवंबर 1948 तक ये डिस्कशन चलती रही, ओके। सेकंड रीडिंग स्टार्ट हुई क्लॉज बाय क्लॉज कंसिडरेशन, ठीक है। एक एक क्लॉज को, एक एक आर्टिकल को पे बहस होती है। तो सेकंड रीडिंग स्टार्ट होती है 15 नवंबर 1948 को और एंड होती है 17 अक्टूबर 1949 को, ठीक है। तो इस टाइम 7653 अमेंडमेंट हुई, ठीक है। तो 2473 अमेंडमेंट को एक्चुअली में डिस्कस किया गया असेंबली में, ओके। थर्ड रीडिंग शुरू होती है 14 नवंबर 1949 में, ठीक है। तो फाइनली जो ड्राफ्ट, जो ड्राफ्ट constitution है इस पे सभी साइन करेंगे 26 नवंबर 1949 को, ठीक है। तो उस समय 299 में से 284 मेंबर प्रेजेंट थे, ठीक है, और उन्होंने साइन किया constitution पे, ठीक है। ये डेट जो मेंशन भी की गई है प्रियम्बल में, ओके। तो constitution अडॉप्ट किया गया 26 नवंबर 1949 को, ओके। तो फ्रेंड्स इस पूरे काम में एक मेजर रोल प्ले किया भीमराव अंबेडकर जी ने। उस समय भीमराव अंबेडकर लॉ मिनिस्टर थे। उन्होंने असेंबली में पूछे, पूछे गए जितने भी सवाल थे उनको डिटेल में आंसर भी दिया। उनके आर्गूमेंट बहुत ही लॉजिक हुआ करते थे। वो अपने आर्गूमेंट के थ्रू एक बहुत अच्छे स्पीकर थे, ओके। तो इसीलिए उनको कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट माना गया है, ठीक है। उन्हें कहा जाता था chief architect of the constitution of India, ठीक है। क्या कहा जाता है उन्हें? Chief architect of the constitution of India, okay. और इनको मॉडर्न मनु भी बोला गया है। तो constitution में एक प्रियम्बल था, 395 आर्टिकल और 8 शेड्यूल थे, ओके। तो ये था फ्रेंड्स हमारा इनेक्टमेंट ऑफ द constitution, ठीक। तो अब बात करते हैं enforcement ऑफ द constitution की। तो बात करते हैं enforcement ऑफ द constitution, ठीक है। तो some provision of the constitution pertaining to citizenship, election provision, parliament. तो ये कह रहा है फ्रेंड्स कि कुछ प्रोविजन जो थे constitution के, ठीक है, वो फोर्स में आ गए कब? 26 नवंबर 1949 को, ओके। जो बाकी जो पार्ट बचा था constitution का, जो मेजर पार्ट जो constitution का बचा था, वो कब आया फोर्स में? वो आया 26 जनवरी 1950 को, ओके। तो इस डेट को हम डेट ऑफ कमेंसमेंट भी कहते हैं और सेलिब्रेट करते हैं रिपब्लिक डे, ओके।
तो ये 26 जनवरी 1950 को ही क्यों constitution को लागू किया गया, इसके पीछे भी फ्रेंड्स जो कहानी है उसको समझते हैं। तो दिसंबर 1929 में एक लाहौर सेशन होता है, ठीक है। लाहौर में सेशन हुआ और उस सेशन में ये बोला गया कि ब्रिटिशर ने हमारी सेल्फ रूल की बात को बिल्कुल भी नहीं माना, तो अब हम अपनी आज़ादी खुद लेंगे, पूर्ण पूर्ण स्वराज को डिक्लेयर किया यहाँ पे, ठीक है। तो एक दिन रखा गया 26 जनवरी 1930, ओके। 26 जनवरी 1930 को फर्स्ट टाइम फ्री इंडिया का फ्लैग लहराया गया पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा। तो फ्रेंड्स 26 जनवरी को जब ये काम हुआ तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से, ठीक है, 26 जनवरी को एक इम्पॉर्टेंट डेट माना गया, ठीक है। तो उस समय इंडियन नेशनल कांग्रेस के लीडर ने ये बोला कि जब हम आज़ाद होंगे तो हम आज़ादी की डेट रखेंगे 26 जनवरी को, ओके। लेकिन जब आज़ादी हमें मिली तो वो मिली 1947 फिर अगस्त के, है ना। तो जनवरी तो जा चुका था, ठीक है, तो हम जनवरी का वापस वेट नहीं कर सकते थे। तो 26 जनवरी 1950 को कुछ करना होगा, तो कंप्लीट constitution को फोर्स में लाया गया 26 जनवरी 1950 को, ठीक है। इस दिन हमारे constitution पूरा जो है वो फोर्स में आ गया था, ठीक। जब हमारा constitution फोर्स में आया तो ये बोला गया जो इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 जो थे वो रहेंगे, लेकिन अगर इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट ऑफ 1947, ठीक, उसका या प्रोविज़न, ओके, या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का प्रोविज़न हमारे constitution की प्रोविज़न में अगर कोई कंट्राडिक्शन डालेगा, ठीक है, अगर वो कंट्राडिक्शन में आया तो उस हद तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 और इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट को मान्य नहीं माना जाएगा, ओके। लेकिन जब तक कोई क्लैशेस नहीं आया, ठीक है, तो ये मान्य माना जाएगा, ओके। तो एक प्राइवी काउंसिल एक्ट 1949 को अबोलिश कर दिया गया था, ठीक है, इसकी मान्यता नहीं दी गई जो प्राइवी काउंसिल एक्ट था 1949 में, ओके। तो ये था फ्रेंड्स हमारा enforcement of the constitution, expert committee of the Congress, okay. तो आइए इसे स्टार्ट करते हैं। तो while election to the constituent assembly still in progress, ये कह रहे हैं कि जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के इलेक्शन जो हैं वो कंटिन्यू चल रहे थे, ठीक है, जुलाई 8 1946 में कांग्रेस पार्टी के द्वारा अपॉइंट की जाती है एक एक्सपर्ट कमेटी, ठीक है। एक्सपर्ट कमेटी अपॉइंट कब की गई थी? 8 जुलाई 1946 में, और की किसके द्वारा गई थी? इंडियन नेशनल कांग्रेस, जो कांग्रेस पार्टी थी उसके द्वारा ये अपॉइंट की गई थी, ओके। तो इसका काम क्या था, ठीक है, Preparing material for the constituent assembly, ठीक है। क्या मटेरियल को प्रिपेयर करना किसके लिए? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के लिए। और, और इसका काम था जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है ये बाद में किस तरह से फंक्शन करेगी। ओके फ्रेंड्स, तो आइए देखते हैं इसके मेंबर्स। ओके, तो मेंबर ऑफ एक्सपर्ट कमेटी की अगर बात करें तो पंडित जवाहरलाल नेहरू इसके चेयरमैन थे, M Asaf Ali, K M Munshi, N Gopal Swami Ayyangar, K T Shah, D R Gadgil, Humayun Kabir and K Sanathan, ठीक है। ये इसके एक्सपर्ट कमेटी के जो मेंबर थे फ्रेंड्स, ठीक है। तो आइए देखते हैं आगे क्या लिखा गया है लक्ष्मीकांत की बुक में। तो फ्रेंड्स, इस एक्सपर्ट कमेटी की दो बार मीटिंग होती है, ठीक है। तो पहली बार हुई न्यू दिल्ली में जुलाई 20 से 22 1946 में, और सेकंड टाइम इसकी जो मीटिंग हुई वो हुई बॉम्बे में 15 टू 17 अगस्त 1946 में। ओके, तो फ्रेंड्स, इस कमेटी ने बात क्या की कि जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनेगी तो उसमें प्रोसीजर क्या होगा, और दूसरी बात, जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनेगी तो अलग-अलग चीज़ों के लिए अलग-अलग कमेटी को क्रिएट करना था, ठीक है। कौन-कौन सी कमेटी को क्रिएट किया जाएगा, ये दो बात इन्होंने की इस एक्सपर्ट कमेटी ने। ओके, तो फ्रेंड्स, एक ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट हैं ग्रैनविल ऑस्टिन। ओके, तो ग्रैनविल ऑस्टिन ने इस एक्सपर्ट कमेटी की बहुत तारीफ़ की है, ठीक है। तो ग्रैनविल ऑस्टिन ने कहा है इलेक्शन ख़त्म होते ही कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी, वो कामों को अच्छे से इसीलिए कर पाई, उसका एक कारण था बेस को इस एक्सपर्ट कमेटी ने पहले से ही तैयार किया था, ठीक है। तो नेक्स्ट है, ये एक्सपर्ट कमेटी कैबिनेट मिशन के फ्रेमवर्क के अंडर बनी थी। ओके, ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, ये पता होना चाहिए, ठीक। तो इस कमेटी ने एक रेजोल्यूशन भी बनाया था और उस रेजोल्यूशन से मिलता जुलता एक रेजोल्यूशन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, जिसका नाम होगा ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। ओके फ्रेंड्स, तो ये थी हमारी expert committee of the Congress.
कर रहे हैं हम। तो आज वीडियो 24 में हम बात करने जा रहे हैं criticism of the constituent assembly, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बहुत सारे लोगों ने क्रिटिसाइज़ किया इसको, तो वो क्या क्रिटिसिज्म थे उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो लक्ष्मीकांत की बुक से हम ये रीडिंग कर रहे हैं, उसको अंडरस्टैंड कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले पॉइंट में लिखा है not a representative body. तो ये बोला गया हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है वो एक रिप्रेजेंटेटिव बॉडी नहीं है, मतलब लोगों ने यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के बेसिस पे उनको इलेक्ट नहीं किया है, ठीक है। तो ये एक क्रिटिसिज्म था। तो सेकंड वो ये बोला गया है not a sovereign body. Sovereign body means बोला गया हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी है वो ब्रिटिश के प्रपोजल पे बनी है, कैबिनेट मिशन प्लान के अंदर बनी है, ठीक है। ये एक सोवरेन बॉडी नहीं है, ठीक है।
और जो तीसरा क्रिटिसाइज जो है ये बोला गया टाइम कंज्यूमिंग, ठीक है। ये कॉन्स्टिट्यूट असेंबली है उसको बहुत टाइम लगा बनाने में, ठीक है। तो बाकी देश के constitution बनने में इतना टाइम नहीं लगा, है ना। जो अमेर यूएसए का constitution है उस, उसमें भी ज़्यादा टाइम नहीं लगा, ठीक है। तो हमारे constitution को बनने में बहुत सारा टाइम लगा, ये कहा गया, ये क्रिटिसाइज़ किया गया कॉन्स्टिट्यूट असेंबली को। तो not a representative body, not a sovereign body, time consuming, time तो लगना ही था फ्रेंड्स, इतना बड़ा देश है, इतना बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स हुए, देश को चलाना है आगे, उसके लिए constitution बनाने हैं, बहुत सारा जो प्रॉब्लम क्रिएट हुए थे 1947 से पहले, है ना। तो इन सबको देख करके टाइम तो लगना ही था, ठीक है। तो काफ़ी लॉयर जो बैठे थे हमारे constitution को बनाने के लिए, तो उसी constitution से आगे पूरा देश चलाना था, ठीक है। तो ये जो क्रिटिसिज्म है, ये क्रिटिसिज्म को मेरे अकॉर्डिंग तो ये क्रिटिसाइज तो बनता नहीं है कि टाइम ज़्यादा लग गया या सोवरेन बॉडी नहीं है या रिप्रेजेंटेटिव बॉडी नहीं है, ठीक है। तो ये क्रिटिसाइज थोड़े से गलत है, लेकिन चलो क्रिटिसाइज हैं तो हम उसको पढ़ेंगे। फिर बोला गया डोमिनेटेड बाय कांग्रेस, ये चार्जेस लगाया गया कि इस कॉन्स्टिट्यूट असेंबली को कांग्रेस डोमिनेट करती है। ग्रैनविल ऑस्टिन ने बोला कॉन्स्टिट्यूट असेंबली बनी है one country one party assembly है ये, ठीक है, इसमें केवल कांग्रेस ही कांग्रेस है, ओके। ग्रैनविल ऑस्टिन ये कहते हैं the assembly was the Congress and the Congress was the assembly, ठीक है। नेक्स्ट क्रिटिसिज्म है लॉयर पॉलिटिशियन डोमिनेशन। ये बात सही बोली गई, हमारे जो संविधान में लॉयर कुछ ज़्यादा ही थे, ठीक है, इसीलिए कॉन्स्टि-, जो हमारा constitution है उसकी लैंग्वेज भी आपको काफ़ी लीगल लैंग्वेज मिलेगी, ठीक है। नॉर्मल नॉर्मल जो इंसान है उसको अंडरस्टैंडिंग में थोड़ा कम आएगा, ठीक है। तो ये लॉयर पॉलिटिशियन डोमिनेशन कहा गया, ये कहा गया इसमें जो भी लैंग्वेज जो है वो लॉयर को समझ आएगी तो आम इंसान को वो थोड़ा सा कम समझ में आएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट बोला गया dominated by Hindus. Lord Viscount Simon and Winston Churchill के द्वारा ये कहा गया कि जो कॉन्स्टिट्यूट असेंबली जो है वो represented only one major community in India, कि भारत की जो एक मेजर कम्युनिटी जो है हिंदूज, उसके द्वारा ये ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव उन्हीं के वही डोमिनेट करते हैं इसमें। ये कहा, ये कह रहे हैं कि हिंदू से डोमिनेटेड है ये, ठीक है। जो कॉन्स्टिट्यूट असेंबली जो है ये हिंदू से डोमिनेटेड है। ये थे फ्रेंड्स हमारे कुछ क्रिटिसिज्म जो कॉन्स्टिट्यूट असेंबली को क्रिटिसाइज़ किया गया है, ठीक है। तो ये कुछ क्रिटिसिज्म है जो हमने डिस्कस किए अभी, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में लेकर के आएंगे important fact of the constitute assembly, okay,
facts of the constitution and Hindi text of the constitution की। और हम बात करेंगे जो भी टेबल जो है, है ना, allocations of seat of the constitute assembly, okay, result जो क्या थे उनके टेबल के बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे जो हमारे laxmikanthpolity में दिए गए हैं, ओके। तो बात करते हैं अब important fact of the constitute assembly की। सबसे पहले है elephant was adopted as the symbol seal of the constitute assembly, ठीक है। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूट असेंबली का जो सिंबल जो था वो क्या था, हाथी, ओके।
तो हमारे constitution के जो कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइज़र कौन थे? वो थे सर बी एन राव। हमारे constitution असेंबली के सेक्रेटरी कौन थे? एच वी आर अयंगर। ठीक है तो constitution असेंबली के चीफ ड्राफ्टमैन कौन थे? एस एन मुखर्जी। कैलीग्राफर जिन्हों अप, जिन्होंने अपनी हैंडराइटिंग से constitution को लिखा था, वो थे Prem Bihari Narayan Raizada. Okay original version को डेकोरेट किया गया नंदलाल बोस और बियोहर राम मनोहर सिन्हा के द्वारा। और हिंदी वर्जन में बसंत कृष्ण वैद्य जी ने लिखा हिंदी वर्जन और नंदलाल बोस ने इसको डेकोरेट किया था, ठीक है? तो अब हम फ्रेंड्स बात करेंगे Hindi text of the constitution की। तो फ्रेंड्स जब शुरू में constitution बना तो हिंदी की बात, हिंदी में constitution बनाने की बात ज़्यादा नहीं हुई थी, ठीक है? लेकिन बाद में ये बात आई कि हिंदी वर्जन भी होना चाहिए। तो हिंदी वर्जन को लाया गया। इसके लिए 58 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1987 आया। इस अमेंडमेंट एक्ट ने एक नया आर्टिकल डाला constitution में, आर्टिकल 394 ए, ठीक है? ये पार्ट 22 में डाला गया इसको, ठीक है? तो इसकी हेडिंग को देखें फ्रेंड्स तो नज़र आएगी हमें short title commencement and repeal, okay? तो ये बोला गया कि constitution का एक हिंदी वर्जन में भी इंट्रोड्यूस होना चाहिए, ठीक है? जो constitution के हिंदी वर्जन में पब हिंदी वर्जन को पब्लिश करने के लिए हिंदी लैंग्वेज के साथ, उसके स्टाइल्स के साथ, उसके टेक्स्ट, उसके फिगर के साथ जितनी भी अरेंजमेंट करनी पड़े वो की जाए, ऐसा बोला गया, ठीक है? और ये कहा गया कि जितनी भी अमेंडमेंट हुई है पहले भी, उन अमेंडमेंट की एक हिंदी वर्जन को अपने constitution में कॉर्पोरेट किया जाए, है ना, उसका हिंदी वर्जन को इंट्रोड्यूस किया जाए अपने कॉरपोरेशन, जितनी अमेंडमेंट पहले हो चुकी है उसकी भी। और जो हिंदी वर्जन बनेगा वो same to same English version की तरह होना चाहिए, ठीक है। और आगे भी इन फ्यूचर में जितने भी अमेंडमेंट होंगे उसके हिंदी वर्जन भी निकाले जाएंगे, ये कहा गया, ठीक है। तो ये था फ्रेंड्स हमारा Hindi text of the constitution, okay. तो अब हम बात करते हैं कुछ टेबल्स जो हमारे लक्ष्मीकांत में दिए गए उसको डिस्कस करते हैं। तो अगर लक्ष्मीकांत की बुक फ्रेंड्स आपके पास है तो आप टेबल वहाँ से भी देख सकते हो, मैं आपको एक बार बता देता हूँ, ठीक है। टेबल 2.1 में है allocation of seat of constitute assembly 1946, ठीक है। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया की 11 प्रोविंसेस थी, उसकी जो सीट्स थी वो 292 थी, प्रिंसली स्टेट्स की 93 सीट्स थी, और चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस की जो चार जो चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस थे उसके 4 सीट्स थी, ओके। तो टोटल सीट्स थी कितनी, 389।
अगर टेबल 2.2 देख पा रहे हैं तो उसमें देखिए result of the election of constitute assembly, जो रिजल्ट जो था उसमें कांग्रेस को मिली 208 सीट्स, मुस्लिम लीग को 73, ठीक है, और इंडिपेंडेंट जो थे उसको 8 सीट उनको मिली, कम्युनिस्ट पार्टी को एक, सिख नॉन कांग्रेस जो थे उनको वन सीट्स मिली है, शेड्यूल कास्ट फेडरेशन को वन सीट, कृषक प्रजा पार्टी को one seat, union unionist schedule castes को वन सीट, यूनियन मुस्लिम्स को वन सीट, यूनियनिस्ट पार्टी को वन सीट, ठीक है, तो टोटल 296 सीट्स, ओके। और टेबल 2.3 में देखिए community wise representation, community wise जो रिप्रेजेंटेशन थी कॉन्स्टिट्यूट असेंबली को 1946 में, हिंदूज के जो रिप्रेजेंट थे वो थे 163, मुस्लिम के 80, शेड्यूल कास्ट के 31, इंडियन क्रिश्चियन के 6, बैकवर्ड ट्राइब्स के 6, ठीक है, और सिख के भी 4 थे, एंग्लो इंडियंस 3 और पारसी जो थे वो भी तीन सी, सीट्स जो थी वो रिप्रेजेंट की गई थी अलग अलग। देखिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि हर एक कम्युनिटी के लोग जो थे वो रिप्रेजेंट हुए थे हमारे कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली में, ठीक है। जो इसका क्रिटिसिज्म जो था, जो हमने अभी पीछे पढ़ा, वो भी एक ऐसे फालतू का क्रिटिसिज्म था, ठीक है, क्योंकि इसमें सभी तरह की कम्युनिटी जो हैं वो इंक्लूडेड है कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली में, ओके। तो नेक्स्ट टेबल देखते हैं, state wise membership of the constituent assembly of India as on 31 December 1947। तो स्टेट वाइज देखिए, सबसे पहले मद्रास में, ठीक है, प्रोविंस जो इंडियन प्रोविंस थी 229 में मद्रास को कितनी सीट मिली थी, मेंबरशिप कितने थे 49, बॉम्बे में 21, West Bengal 19, United Province 15, East Punjab 12, Bihar 36 and C P and Berar 17, Assam 8, Orissa 9, Delhi में 1, अजमेर मेरवाड़ा 1, कूर्ग में 1, ठीक है। तो इंडियन स्टेट जो प्रिंसली स्टेट थी, अलवर से 1 मेंबर, बड़ौदा 3, भोपाल 1, बीकानेर 1, कोचिन 1, ग्वालियर से 4, इंदौर 1, जयपुर 3, जोधपुर 2 और कोथक, मयूरभंज एंड मैसूर से एक एक, ओके, मैसूर से 7 जो मेंबर थे, पटियाला से 2, ओके, रेवा 2। ये फ्रेंड्स जो आपको टोटल स्ट्रेंथ है टू, टू हंड्रेड नाइन्टी नाइन, ठीक है। स्टेट वाइज मेंबरशिप जो थे ये अलग अलग प्रोविंसेस के अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग मेंबर जो थे वो डिस्कस किया है इसमें। तो फ्रेंड्स जितना एक्सप्लेन मेरे से हो रहा है, जितना बेटर तरीके से एक्सप्लेन हो रहा है वैसे मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे टेबल 2.5 अगर आप देखें तो यहाँ पे sessions of the constitute assembly, तो फ्रेंड्स टोटल 11 सेशन कॉन्स्टिट्यूट असेंबली के, ठीक है, 11 जो सेशंस जो थे वो लगे हैं। फर्स्ट सेशन कब से लेकर कब तक हुआ, 9 दिसंबर से लेकर 23 दिसंबर 1946 में। सेकंड सेशन 20 से 25 जनवरी 1947। थर्ड सेशन 28 अप्रैल से 2 मई तक 1947, ओके। फोर्थ सेशन 14 जुलाई से 31 जुलाई 1947। फिफ्थ सेशन 14 अगस्त से 30 अगस्त तक 1947 एंड सिक्स सेशन है 27 जनवरी 1948। सेवन्थ सेशन जो था फ्रेंड्स एट फोर नवंबर 1948 से 8 जनवरी 1949 तक। और एट्थ सेशन जो था, ठीक है, वो 16 मई से 16 जून 1949 में।
ओके, यो उसके बाद जो नाइन्थ सेशन जो है थर्टी जुलाई से एटीन सितंबर 1949 तक। टेंथ सेशन जो है सिक्सटीन से सेवन, सिक्स से सेवनटीन अक्टूबर 1949 तक। इलेवेंथ सेशन जो है वो फोर्टीन से ट्वेंटी सिक्स नवंबर 1949 तक। ओके, तो फाइनली जो असेंबली जो थी वो फिर से मिलती है ट्वेंटी फोर जनवरी 1950 में, ठीक है। तो वहाँ पे सिग्नेचर होते हैं constitution ऑफ इंडिया में। ओके, तो जो हमारा फाइनल सेशन जो था, जो फाइनल मीटिंग जो थी वो थी ट्वेंटी फोर जनवरी 1950 में। ओके फ्रेंड्स, ये थे हमारे कुछ सेशन। तो आगे देखते हैं। तो टेबल 2.6 में देखिए friends, time taken by the framer of other constitution, जो बाकी कंट्री के जो constitution बनाने वाले थे उसने कितना टाइम लिया। यूएसए के टोटल सेवन आर्टिकल हैं, ठीक है, इसमें लेस देन फोर मंथ, चार महीने से भी कम समय लगा, ठीक है। कनाडा के 147 आर्टिकल है और इसमें लगभग दो साल और छः महीने लगे, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के constitution को बनने के लिए लगभग नौ साल लगे, ठीक है। और साउथ अफ्रीका में सिर्फ एक साल ही लगा constitution को बनाने में, ठीक है। टेबल 2.7 में देखिए फ्रेंड्स, आर्टिकल 393 शॉर्ट टाइटल, 394 कमेंसमेंट, ठीक है, 394 A authoritative text in the Hindi language और आर्टिकल 395 रीअपील्स। ये जो article related to short title commencement, ठीक है, ये टेबल में क्या है, article related to short title commencement, Hindi text and repeal, okay, at a glance. तो देखिए आर्टिकल जो 393 short title, 394 commencement, 394 A authoritative text in the Hindi language, 395 repeals, ठीक है। तो ये था फ्रेंड्स हमारा मेकिंग ऑफ the constitution. ये मेकिंग ऑफ the constitution आज हो जाता है फ्रेंड्स ख़त्म, ठीक है। पूरे टेबल भी हमने डिस्कस किए, तो जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें जो थी लक्ष्मीकांत में related to making of the constitution वो भी हमने किया कंप्लीट, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक को लेकर के आएंगे जो होगा salient features of the constitution. उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी फ्रेंड्स। लाइक शेयर करना मत भूलिए, ठीक है। धन्यवाद।